हेलो फ्रेंड्स, लव एन अदर ड्रॉग्स ये 2010 की रोमेंटिक मुवी आज मैं आपको एक्स्प्लिन करने वाला हूँ इस मुवी में हमारा मेन क्यारेक्टर जेमी जो लव उपर बिलिव नहीं करता जब एक लड़की से वो मिलता है, जब नाम होता है मैगी, उसके प्यार में पढ़ जाता है मुवी की स्टोरी लाइन आपने बहुत बार सुने होगी पर इसका एक्जुकेशन बहुत ही अलग है तो चलिए इस ब्यूटिफल मुवी को एक्जुकेशन करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन क्यारेक्टर जेमी हम देखते है जेमी एक म्यूजिक स्टोर में काम करता है अगर हम जेमी के कारक्टर के बारे में बात करें तो जेमी एक playboy tribe character होता है किसी भी लड़की से बहुत ही अच्छी तरीकी से बात कर सकता है और उसके साथ सिर्फ इसे सोना ही होता है इसके बात करनी की technique यह इस selling में भी use करता है और बहुत सारी चीज़े sell कर देता है यह जिस store में काम करता है तो उस store owner के एक girlfriend होती है जिसे बात करने लग जाता है जेमी और यह एक दूसरे से बात करने लग जाते है और इन दोनों में instant attraction हो जाता है यह directly store के पीछे जाकर एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है यह लड़की डर रही होती है क्योंकि उसका boyfriend यही है तब ही इसका mobile on हो जाता है और इसके boyfriend कोई call लग जाता है store owner यहानि की boyfriend यह सब सुनता है बहुत ही गुसा हो जाता है जेमी को मारता है और फिर उसे भगा देता है जेमी को अब कुछ भी job नहीं है आज रात उसके family dinner होने वाला है जेमी की family हम देखते है तो उसके एक sister उसका एक brother और उसके parents होते है इसका छोटा boy एक millionaire है उसका luck अच्छा था तो इसका idea चल गया और ही millionaire बन गया इसकी sister भी doctor है पर जेमी ने ही कुछ अच्छा अपने life के साथ नहीं किया है इनके family एक typical dysfunctional family होती है जिनके एक दूसरे से बनती नहीं dinner table पर जब यह होते है तो जेमी को उसके job के बारे में उसका पुछते है जेमी के brother को पता होता है कि जेमी का job चला गया और उसका reason भी उसके पता होता है तो इसकी वज़े से वो हसने लग जाता है सब जेमी के लिए वरी करते है कि आप वो क्या करेगा जेमी का brother खेता है कि वो drug representative बन सकता है यानि कि doctor को जाकर medicines के sample देने वाले जो लोग होते है इन्हे medical representatives केते है यही वो जेमी को बनने के लिए कहे रहा होता है क्योंकि इस profession में बहुत सारे पैसे होते है जेमी के brother का नाम होता है Josh तो Josh अपने connections यूज़ करकर जेमी को job दिलवा देता है एक Pfizer नाम की company में जेमी को internship लग जाती है यहाँ आपर selling कैसी करनी है यह सब उसे सिखाया जाता है जेमी intelligent होता है तो जल्दी जल्दी सब सीख जाता है वह उसे सिखाने वाली उसकी boss होती है इसके साथ भी वो intimate हो जाता है जेमी जब उसके boss के साथ बेट भर होता है तो कुछ सोच रहा होता है उसकी boss पुछती है तुम सोच क्या रहे हो जेमी कहता है यह मैं पैसो के बारे में सोच रहा हूँ यानि कि Jamie कोई भी relationship नहीं रखना चाहता यह बहुत ही practical character हम यहाँ देखते है अब Jamie की internship खतम हो जाती है और उसके boss यानि कि Bruce के लिए काम करने वाला होता है यह दोनों अलग-अलग जगा जाकर doctor को sample देने वाले होता है उसका boss उसे guardian समझाता है कि तुम्हारा जो quota है यही सिर्फ important है तुम्हें जल से जल तुम्हारा quota complete करना है यहनि कि तुम्हें promotion मिल सके उसके boss उसे बहुत सारे instruction देता है Jamie को doctor के पीछे hospital में जाना allowed नहीं है तो जब doctor parking lot में ही होते है तो यह उनके पीछे पीछे इसे भागना पड़ता है एक सिन में हम देखते हैं कि Jamie और Bruce अपने office में होते हैं यहाँ पर बहुती beautiful लड़की उसे दिखती है Jamie उस लड़की को एक अलगी नाम से पुकारता है इसका नाम उसे पता नहीं होता तो उसका बॉस पुछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया Jamie केता है कि अगर मैं उसे अलग नाम से पुकारूँगा तो मुझे में interested हो जाएगी वो जब मुझे बात करेगी तो मैं कहूँगा कि मेरी ex-girlfriend का नाम वो था मैं hurt हूँ इसलिए मुझे वो attracted हो सकती है लड़कियों को पाने के लिए Jamie की अलग अलग ट्रिक्स होती है इसका बॉस भी ये सुनकर impressed होता है इसके बाद Jamie और Bruce एक डॉक्टर के पास आते है ये डॉक्टर उन्हें मिलना बहुत important है अगर इनकी company की गोली ये डॉक्टर लिखने लग गया तो सब डॉक्टर ये ही लिखेंगे इन्हें बहुत सारा फायदा इससे हो सकता है और के quota भी जल्दी से खतम हो सकते है तो इसी वज़े से इनके लिए बहुत important होता है जब ये doctor का wait करते है तो doctor इन्हें इंग्नोर करते है जेमी अपने boss से पुछता है कि इतना important क्यों है जेमी बॉस कहता है कि अगर हमने सही से quota complete कर दिया तो हम Chicago जाएंगे actual पेसे Chicago में हैं हमें मिलने वाले है जेमी भी competitive होता है तो इस काम के लिए वो लग जाता है जेमी फिर receptionist के पास जाता है वो appointment की date पुछता है कि चार वीक पात होती है जेमी कहता है कि तुम मुझे resist नहीं कर पाऊगी जब तक तुम हा नहीं कहते थी तब तक मैं यही रुखूंगा यह पुछती कि तुम बोल कह रहे हो जेमी कहता है कि मुझे sample छोड़ कर जाने है पर उस जगा छोड़ने है जहाँ पर डॉक्टर देख सके जेमी औरतों के साथ अच्छे से बात कर सकता है और पर सिस्टर्न होता है तो रिसेप्शनिस भी मान जाती है इस हॉस्पिटल में और एक लड़की काम करती है जिसका नाव होता है सिंडी सिंडी भी जेमी से इंप्रेस्ट हो जाती है जेमी जब अपने मेडिसिन रखने के लिए जाता है तो उसके कॉंपेटिशन के सैंपल सब कुछ अपने बैक में रख देता है भार जाकर ये डस्बिन में फेक आता है जेमी अपने office में उस लड़की से मिलता है जिससे ओ अलग नाम से पुकारता था ये लड़की उसे कहती है कि ये trick मुझपर नहीं चलने वाली ये बहुत ही intelligent होती है ये कहती है कि मैं किसी भी salesman को date नहीं करने वाली मैं इस profession में हूँ क्योंकि मुझे doctor को date करना है जेमी भी इससे impressed होता है जेमी और उसका boss जहाँ पर doctor जिस बार में आते हैं उसे बार में पहुच जाते है यहाँ पर और एक character हमें दिखता है जिसका नाम होता है Dre जेमी का boss जेमी को गईता है कि जो Dre है ये हमारी competition है यह हमारी country में top 10 salesman में से एक है रे ने हर doctor को convince कर लिया आता है कि उसकी ही company का drug उन्हें देना है जेमी के boss का quota सिर्फ Dre की वज़े से ही नहीं हो रहा जेमी फिर रेंक्स दिन डारेक्टर के पास जाता है वो उसे thousand dollars दे देता है डॉक्टर पुछते हैं क्या तु मुझे bribe करना चाहते हो जेमी कहता है कि मेरी company सिर्फ experiment कर रही है इसी वज़े से हम सब doctors को thousand dollars दे रहे है डॉक्टर legally कुछ trouble में ना है इसलिए कुछ भी story बना देता है डॉक्टर भी बहुत लालची होता है और अब जेमी की बात सुनने के लिए वो ready हो जाता है जेमी भी as a intern डॉक्टर के पीची पीची भागता है अब डॉक्टर जिस patient को देखने के लिए जाते है उसका नाम होता है Maggie Maggie को Parkinson's होता है Parkinson's याने कि nerves का एक disease होता है जिसमें nerves कामने करते हैं उसके बात movement भी करना बहुत ही मुश्किल हो सकता है Maggie young है और young लोग में नहीं होता पर फिर भी उसको a disease है जेमी जब Maggie को देखता है तो instantly उसे वो पसन आ जाती है Maggie को और एक problem होती है उसे लगता है कि उसके breast पर कुछ problem है तो डॉक्टर को दिखाती है डॉक्टर कहते है कि spider bite है जेमी ये सब देखकर मजे ले रहा होता है जब एक cancellation खतम हो जाता है और जेमी बाहर आता है तो Maggie उसके पास आती है और उसे bag मारती है Maggie कहती है कि तुम sales representative हो तुम क्यों वहाँ थे उसे वो sorry कहने के लिए कहती है Maggie उसकी विमारी के वज़े से बहुत सारे डॉक्टर्स को मिलती है और जनरली डॉक्टर्स रूड होते है तो इन पर वो चीड़ गी होती है इस बार medical community से कोई तू से sorry बोले ये उसके expectation होती है और जेमी भी sorry बोल देता है जेमी फिर उसका नाम पुझता है Maggie कहती है strong eye contact, body language इससे तुम अच्चे salesman हो ही उस पर अभी भी चीड़ी होती है और वहाँ से चली जाती है जाते जाते जेमी का एक photo भी लेकर जाती है जेमी को Maggie की बारे में कुछ भी पता नहीं है हॉस्पिटल में काम करने वाली सिंडी जेमी से attracted है तो जेमी उसे call करता है उसे कुछ भी बहान बना देता है और नमबर वो ले लेता है जेमी जब घर पर आता है तो उसका ब्रदर वहाँ आया हुआ होता है उसकी girlfriend ने उसे बाहर निकाल दिया है जिसका ब्रदर एक pawn addict बन चुका है तो इसी वज़े से उसकी girlfriend ने उसे बाहर निकाल दिया इसे emotional support की ज़रूरत है तो जेमी के पास ही आप रहने वाला है मैगी बुछती है कि तुम्हें ये number कैसे मिला पर वो figure out कर लेती है कि receptionist से उसे ये number मिल गया होगा जेमी उसे बोलता है कि please मेरे साथ एक coffee पर जलो मैगी इसके लिए मना कर रही होती है पर जेमी बहुत ही insisting होता है मैगी को पता है कि जब तक वो हा नहीं बोलेगी तब तक ये पूछता है रहेगा इसी वज़े से अब वो मान जाती है इसके बाद हमें इन दोनों की directly date दिखाए गई है मैगी जिस cafe में काम करती है यही पर वो जेमी को बुलाती है यह दोनों बैठते है और जेमी कहता है कि तुमेरे eyes बहुत ही beautiful है मैगी तुरंट पहचन जाती है कि इसकी ए trick है मैगी उससे पुछती है कि क्या हर लड़की पर यह चल जाता है जेमी कहता है कि सच मुछ में सच मुछ में वो बहुत ही beautiful है मैगी इस conversation से पोर हो जाती है वो कहती है कि हम इधर उधर की बाते करेंगे एक दूसरे को like कर रहे है यह सब pretend करेंगे और उसके बाद एक दूसरे के साथ intimate हो जाएंगे तो क्योंना हम time बजाते है डारेकली मेरे apartment पर चलते है जेमी बिलिव नहीं करता कि हो कहा रहा है मैगी serious होती है तो डारेकली apartment पर जाते है और एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है मैगी को भी कोई भी relationship रगना अच्छा नहीं लगता तो इन दोनों के लिए ये best option होता है इस तरीके से पारबार हो मिलने लग जाते है एक बार ऐसे ही जेमी के घर पर मैगी आ जाती है और सब कबड़े निकाल देती है पर उससे पता ही नहीं होता कि जेमी का brother यहा है यह बहुत ही awkward और funny scene हम यहां देखते है जब मैगी और जेमी एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है तो अपने childhood के बारे में जेमी बात करने लग जाता है जेमी की बातों से हमें पता चलता है कि वो बहुत ही intelligent था उसे biology बहुत ही पसंद थी पर जेमी कहता है कि उसके father को hate करता था उसके father को जेमी को बहुत ही successful देखना था पर जेमी होने नहीं दे सकता था मैगी इस story पर भी believe नहीं करती वो कहती है क्या लड़कियों को यह story पसंद आती है क्या तुम इसी तरीके से लड़कियों की sympathy लेते हो इसके बाद जेमी serious हो जाता है मैगी से बोचता है तुम्हारा boyfriend क्यों नहीं है मैगी भी serious हो जाती है वो कहती है जैसा चल रहा है वैसे तुम चलने दो मुझे कोई भी relationship नहीं चाहिए इसके बाद next scene में हम देखते है कि जेमी के पास ट्रे जाता है यह वही salesman है जो उसके competition है यह जोर से इसके pet में गुसा मारता है हमीं पता है कि जेमी उसके competition के सब medicine dustbin में डाल देता था यह बाद ट्रे को पता चली है और ट्रे उसे बहुत मारता है ट्रे को मैगी और जेमी के बारे में पता है तुसे वह सला दे कर जाता है कि मैगी से तुम दूर भागो वो सही लड़की नहीं है जो medicine जेमी dustbin में फेकता था वो anti-depression थी यह medicine एक भिकारी लेने लग गया था और इसके बाद और वो job interview पर जाने वाला है इसके बाद हमें देखता है कि जैमी मैगी के लिए food लेकर आता है मैगी surprise होती है यह तुनों खाना एकरा खाते है और जैमी उससे बात कर रहा होता है मैगी उससे पुछती है कि तुम यह सब क्यों कर रहे हो मैंने तुम बताया है कि हमें कोई भी relationship नहीं चाहिए उसकी last relationship यानि कि ट्रे के साथ जब वो थी तो यही एक problem आया था उनमें बहुत बड़ी fight हो चुकी थी उसी वज़े से break up भी हो गया यह सब चीजे वो जैमी को बताती है इसके बाद यह दोनों intimate होने की कोशिश करते है पर जैमी आज कोच कर नहीं पाता वो actual में Maggie को like करने लग गया है और उनकी जो relationship है सिर्फ physical यह उसे अब नहीं चाहिए Maggie भी उसे समझ लेती है और Maggie कहती ही कि हम अब बात कर सकते है यह फिर सुबे से लेकर शाम तक बहुत सारी बाते करते है बातो बातों में Maggie कहती है यह तुमारी company वाइगरा introduce कराने वाली है यह आदमियों का performance increase करने का एक ड्रग है यह बहुत सारी बाते करते हैं और फिर से intimate हो जाते है Jamie जब जाहरा होता है तो Maggie फिर से उसे कहती है मुझे कोई भी relationship नहीं चाहिए हमने जो बाते की है यह last वार हम करेंगे अब next year में हम देखते है कि Jamie जब अपने boss के पास होता है तो अपने boss को कहता है कि जो new drug हमारी company launch करने वाली है वो मुझे चाहिए Jamie बोलता है कि वो drug sell करने के लिए मैं ही best हो मुझे ज़्यादा fast कोई भी sell नहीं कर पाएगा उसका boss भी ये देने के लिए उसे मान जाता है इसके बाद Jamie और उसका boss बार में आते है इस बार में डॉक्टर और ट्रे भी होता है Jamie डॉक्टर के पास आचाता है वो उसे बात करने लग जाता है डॉक्टर को पता चलता है कि Jamie और Maggie में relationship है डॉक्टर को मैगी के लिए बहुत बुरा लगता है जैमी कहता है कि इसमें बुरा लगने जैसा क्या है वो अच्छे से मेडिसिन में गर लेकी तो सही से हो जी सकती है यहाँ पर ट्रे कहता है कि तुम्हें इसा लगता है पर यह सब पॉसिबल नहीं है जेमी और ट्रे इन दोनों में fight अभी होने वाली है पर ट्रे वहाँ से निकल जाता है यहाँ पर चो डॉक्टर है एक ठरकी डॉक्टर होता है डॉक्टर को girlfriend दिलवाने के लिए जेमी ने अगर help की तो डॉक्टर भी उसके medicine लिखने वाला होता है जेमी इस पर एक्सपर्ट है तो डॉक्टर को help कर देता है रात में जेमी फिर से Maggie को call करता है उसे हो बात करना चाता है Maggie बुछती है क्यों तुमने मुझे call किया है जेमी कहता है कि तुम्हारी आवाज मुझे बहुत ही पसंद है Maggie को यह नहीं चाहिए तो फोन रख देती है जेमी का ब्रदर यह सब सुन रहा होता है वो कहता है क्यों तुम्हें मना कर रही है इसी वज़े से तुम उसके साथ relationship चाते हो जेमी नेक्स दिन Maggie के पास जाता है वो कुछ ओर लोगों को अलग होस्पिटल में लेकर जा रही होती है वो दो दिनों के लिए शेर से बहार रहेगी और रात में भी लेट आएगी Maggie उससे कुछे बात नहीं करना चाहती है जेमी फिर दो दिनों बात रात में आता है और रात में अपनी गाड़े में ही रूखता है वो कंटिनुसली Maggie का वेट करता है सुभा हो जाती है तब Maggie आती है Maggie realize करती है कि रात बर यही था Maggie कहती है कि हम अगर relationship में जाएंगे तो हम अपने friends को एक दुसरे से नहीं मिलवाएंगे हम हमारी relationship को secret रखेंगे क्योंकि इसके बाद लोग hurt हो जाते है अगर तुमने कुछ गलत किया तो मैं कभी भी तुम्हारा मूँ नहीं देखूंगी जेमी इन सब के लिए मान जाता है और एक दुसरे के साथ रहने लग जाते है अब जेमी को new medicine का account भी मिल चुका है तो बहुत ही खोश होता है बहुत अच्चे से sale करता है और top salesman ये भी बन जाता है जेमी और मैगी की relationship भी बहुत ही beautiful चल रहे होती है bedroom में भी एक दूसरे को tape करते है एक दिन मैगी के साथ जेमी होता है और अपनी मदर से बात कर रहाता है अपनी मदर को कहता है कि 20,000 tablets मैंने sold कर दी है मैगी को पताता है कि सिर्फ 12,000 थी तो फोन रख देने के बाद मैगी उसे पुछती है तुमने ऐसा क्यों कहा जेमी कहता है कि मेरी मदर के सामने मुझे सिर्फ अच्छा साउंड करना था इसलिए मैं कर रहा था मैगी पुछती है कि और क्या तुमने जुट बोला है मैगी जेमी को figure out कर लेती है वो कहीती है कि तुम confident हो तुम अपने goal के लिए बहुत सारे काम करते हो तुम smart हो, तुम intelligent हो पर फिर भी तुमें लगता है कि तुम यह सब deserve नहीं करते तुम कितने अच्छे हो कि तुमें खुट को नहीं पता है वो जेमी को confidence दिलाती है कि वो अच्छा आत्मी है एक दिन जेमी पार्टी में जाता है यहां बहुत सारे ड़किया होती है पर यहां वो realize करता है कि वो एक्छू में Maggie से प्यार करने लग गया है वो रात में Maggie के पास आता है उसे kiss करता है उसे वो बात करना चाता है पर वो एक करने पाता उसे सास लेने में तकलिव आ जाती है Maggie भी उसके लिए डर जाती है यह इसी pain में उसे बोल देता है कि उसे बहुत प्यार करता है Maggie भी उसे हक करती है अब हम देखते हैं कि थोड़े दिन गुजरत चुके है Maggie का disease और भी बढ़ने लग चुका है उसके हाथ बीज-बीज में थर-थर आने लगते है वो सही से कुछ काम करनी पाती एक दिन उसके medicine सब खतम हो जाते है यह बहुत ही depressed में हैसुस करती है रात में जब Jamie घर पर आता है तो Maggie कहती है मेरे साथ तुम क्यों रहना चाते हो क्या तुम्हें नॉर्मल girlfriend नहीं चाहिए तो तुम्हारे साथ कही जा सके कुछ चीज़े कर सके Maggie को लगता है कि उसे DC से इसी वज़े से Jamie उसके साथ रह रहा है Jamie भी इस पर चीट जाता है और वहाँ से निकल रहा होता है तो यह Maggie अपना glass नीचे फिक देती है Jamie बाहर चला गया होता है पर फिर भी आवाज सुनकर अंदर आ जाता है Maggie को हक करता है क्योंकि उसे सारी की जरुरत होती है Maggie की condition ठीक हो सके इसलिए अच्छा से drugs वगरा available नहीं है पर Jamie इसके लिए पूरे effort अप डालने वाला है Jamie की एक जगा पर conference होने वाली होती है यहाँ भी वो Maggie को लेकर जाता है इसे conference में Maggie को कुछ लोग मिलते है जिनको भी उसकी तरह ही बीमारी होती है इनका एक special club होता है जहाँ वो जाकर एक दूसरे से बात करते है Maggie जब वहाँ जाती है तो सब लोग उसकी बीमारी के वारे में खुल कर बात कर रहे होते है यह भी उसकी तरह ही है और बहुत सारी चीज़े अपनी लाइफ के साथ कर रहे है यह देखकर उसे motivation मिलती है उसे जो लगता था कि वो अकेली ही है अब वो उसे नहीं लग रहा वो भी अच्छे से लाइफ जी सकती है इसके लिए वो hopeful है जेमी को भी text message करकर वो यहाँ बुला लेती है जब मिटिंग खत्म हो जाती है तो जेमी एक आदमी से बात करता है इस आदमी की wife भी इसी डीसिस से जुंज रही है जेमी इस आदमी को उसकी wife के बारे हैं बोचता है कि तुम दोनों की relationship केसी है जेमी बोलता है कि क्या तुमारे wife को भी है जेमी कहता है कि मेरी girlfriend को है जेमी को सला देता है कि इस relationship को तुम end कर दो यह बिमारी बहुत ही घटिया है तुम किसी भी लड़की से प्यार करते हो तो उसके कुछ qualities के लिए करते हो पर यह सब quality उस लड़की से चीन लेती है यह आदमी कहता है कि मैं मेरी wife से प्यार करता हो पर फिर से दुबारा में यह सब नहीं करना चाहूंगा जेमी यह सब सुनकर डर जाता है अब यह ठान लेता है कि कुछ भी करेगा पर Maggie को क्योर करके रहेगा Maggie के लिए वो research करता है अलग-अलग hospitals देखता है बहुत सारी test Maggie और वो जाकर करवा करा दे जेमी अपने job में बहुत ही आगे चला गया था पर वो अपने job में भी अब जरा बीचे आ रहा है Maggie भी अलग-अलग hospital में जाने से अब चेट जाती है वो अब जेमी से बात करती है वो कहती है कि यह सब तुम क्यों कर रहे हो मेरी बीमारी के साथ भी में रह सकती हो इतना बड़ा यह issue नहीं है वो फिर realize करती है जेमी से बुचती है क्या तुमें लगता है कि अगर मेरी बीमारी ठीक होगी तब ही तुम उससे प्यार कर सकते हो जेमी कुछ भी बोलता नहीं यह समझ जाती है कि यही reason था जेमी से अब वो break up कर लेती है जेमी फिर से अपने career में track में आ जाता है सब targets वगिराव जल्दी जल्दी complete करता है तो उसे promotion भी मिल जाता है अब वो नई जगा promotion के लिए जाने वाला है इसके बाद जेमी अपने boss के साथ एक restaurant में celebrate करने के लिए आता है यहाँ पर उसे फिर से Maggie मिलती है Maggie एक दूसरे आदमी के साथ होती है जेमी उसे बात करना जाता है पर Maggie वहाँ से निकल जाती है फिर जेमी अपने जब boss से बात करता है तो सिर्फ James को promotion मिला होता है उसके boss को promotion नहीं मिलता जेमी को यह system बहुत ही गलत लगता है अब जेमी प्रमोशन के लिए नई city में जाने वाला है तो सब packing विएरा कर रहा होता है हमने देखा है कि जेमी और Maggie एक दूसरे को tape करते थे तो यह tapes उसे मिल जाती है एक वीडियो चलाता है जिसमें Maggie बहुत ही खुश होती है जेमी जब पूछता है तो यह कहती है कि यह जो moment है यह मेरे लिए बहुत ही beautiful है ऐसा एक moment हो या हजार पर अभी जो चल रहा है यही मेरे लिए बहुत ही important है जेमी अब realize करता है कुछ भी चीसे matter नहीं करती Maggie के साथ जो भी पल वो गुजार सके वो उसे गुजारने है यह moment उसका important है वो future की नहीं सोच सकता जेमी जल्दी से Maggie के पास जाता है Maggie एक bus में आगे चली जाती है तो bus का पीछा करता है और bus को रोक लेता है Maggie पुछती है क्या है सब करकर तुम मुझे impress करना चाहते हो जेमी कहता है कि प्लीज मेरी बात सुन लो जेमी कहता है कि मैं घटी आदमी हूँ मैंने मेरी पूरी लाइफ में किसी भी केर नहीं की है जब तुम मेरी लाइफ में आई तो तुमने मुझे सब कुछ चीज़े सिखाई है मैं जो समझता था वो मैं गलत समझता था तुमने मुझे सही आदमी बनाया है सब लग मुझे जैसे देखते थे वैसे तुमने मुझे कभी भी नहीं देखा तुमने मुझे अपने आप पर Believe करना सिखाया है Jemmy कहता है, यह मुझे तुम्हारी जरुरत है और तुम्हें भी मेरी है यह सब सुनकर Maggie भी रोने लग जाती है Maggie कहती है, यह मुझे तुम्हारी हम दोनों की ही जोड़ी बेस्ट है इसके बाद ये एक दूसरे को एक्सेप्ट कर लेते हैं मूवी के लास में जेमी हमसे कहता है कि लाइफ में हम जो चीजे एक्सेप्ट करते हैं वो कभी-कभी हमें नहीं मिलती पर जो हम एक्सेप्ट भी नहीं कर सकते हैं उसे जादा हमें मिल जाता है, अब जेमी उसे जो प्रमोशन मिलने वाला था, वो नहीं लेगा, उसे हमेशा से डॉक्टर बनना था, तो इसलिए अब वो डिग्री लेने वाला है, जेमी हमसे कहता है, कि अपनी लाइफ में आप हजारों लोगों से मिलते हैं, पर कोई भी आप मिलते हैं, और वो आपकी पूरी लाइफ चेंज कर देता है, जेमी के अंदर बहुत सारी इनसीकृरिटीज थी, वो अपने आपको घटिया समझता था, इसे वचे से सब गलत जीज़ेों करता था, पर मैगी से जब वो मिला, तो मैगी ने, वो सचूज में अच्छा आ बहुत सारी इस तरह की मुवीज लेकर आता रहता हो, तो प्लीज चानल को सब्स्राइब कर दीजे, और बेल नोटिक्वेशन आइकों दबना में मत भूलिया, अब फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी के साथ, तब तक के लिए थैंक्यू, और आप अपने आपका ख्याल के लिए टेकिए.